आज हम Class 6th के चैप्टर थ्री की Story Hindi में सुनेंगे, सीखेंगे। ठीक है, इस चैप्टर का नाम है the king and the spider. एक बच्चे ने काफ़ी ज़्यादा इंसिस्ट किया कि आप मेरे क्लास की वीडियो नहीं बनाते हैं, तो इसलिए मैंने <clears throat> सोचा कि उसके लिए भी एक वीडियो बना ही देते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इस चैप्टर में देखते हैं क्या है। आप भी सीखें, बच्चों को भी सिखाएं। ठीक है, शुरू करते हैं। कहानी आखिर है क्या। जब कहानी कंप्लीट हो जाएगी तभी आप एक्सरसाइज के क्वेश्चन कर पाएंगे। तो आप कहानी को सुनिए अच्छे से, then उसके बाद एक्सरसाइज पे जाइए और क्वेश्चनों को लगाइए, मजा आएगा। कहानी बहुत प्यारी है। ठीक है, तो <clears throat> the king and the spider, एक राजा और एक मकड़ी। Try a lesson you should hate, try again. If at first you don't succeed, try again. <clears throat> इस लेसन के द्वारा आपको ये सीख मिलेगी कि ज़िंदगी में प्रयास करते रहिए। यदि आप एक बार अगर असफल भी हो जाते हैं तो बार बार प्रयास करते रहिए। इस इस कहा जाए कि चैप्टर में आपको इसी के बारे में <clears throat> कहानी समझाया जाएगा, ठीक ना। और इसी बेस पे यानी लगातार अभ्यास करने के आधार पर ये चैप्टर रखा गया है। बच्चों को कैसे पढ़ाई के प्रति या ज़िंदगी में आने वाली कहा जाए कि जिम्मेदारियों के प्रति कैसे हम प्रोत्साहित करें, बच्चे सतत प्रयास से अपने कार्य को करें और ज़िंदगी में सफल हो। ठीक है, देखिए कहानी शुरू होती है। वंस अपॉन अ टाइम, एक समय की बात है, there was a king, एक राजा था। He had fought many battle. Fought का मतलब होता है फाइट की सेकंड थर्ड फॉर्म लगा है यहाँ पे। फाउट का मतलब लड़ा। उसने काफ़ी सारी लड़ाइयाँ लड़ी। बैटल मतलब होता है युद्ध, ठीक ना। एंड वॉन, और वो जीता भी, ऐसा भी नहीं था कि लड़के हार भी गया, लड़ा और जीता भी। He was a wise, वो बुद्धिमान, brave, Bahadur and kind ruler. Ruler का मतलब होता है शासक। एक ऐसा शासक था जो दयालु था, बुद्धिमान था और बहादुर था। People were very happy in his kingdom. उसके राज्य <clears throat> और उसके शासन के प्रति वहाँ के लोग, जहाँ का वो राजा था, बहुत ही व्यक्ति खुश रहते थे। ठीक है, अब चलते हैं आगे स्टोरी पे। ये राजा जी बैठे हैं, देख लें डायग्राम पे, और स्पाइडर हैं। ठीक है, अब आते हैं। Once a neighbouring king attacked his country. एक बार क्या हुआ कि पड़ोसी राज, नाइबरिंग मतलब होता है पड़ोसी, नाइबर मतलब पड़ोसी या नाइबरिंग लिखा है। एक बार पड़ोसी राज्य के शासक जो थे उनके देश पे अटैक्ड his country, उसके देश पे क्या कर दिए, हमला कर दिए।
Then आगे, luck did not favour him this time, लेकिन इस बार जो भाग्य था राजा जी के पक्ष में नहीं था। He lost the battle, वह युद्ध हार गया। Many of his soldier were killed, उसके अनेकों जो सैनिक थे मारे गए। And other run away, run away का मतलब होता है भाग जाना। टू सेव their lives, कुछ तो ऐसे थे कि युद्ध छोड़ के भागे कि अपनी जान बचाया जाए, कुछ तो मर गए, शहादत को हासिल हुए, वीर पुरुष, वीर पुरुष ने वीर सोल्जर कहलाए, और कुछ तो भाग गए पीठ दिखा के, जो भी जैसे भी था। The king himself had to hide in a cave. ऐसी नौबत आ गई कि राजा खुद अपने आप को सुरक्षित करने के लिए छुप गए। कहाँ? कैव मतलब गुफा में। He was very sad, वो बहुत दुखी था। एंड वरीड, बहुत चिंतित था। One day he saw a spider going up the wall. बैठा था गुफा में, उसने देखा एक दिन एक स्पाइडर मकड़ी थी तो वो दीवार पर चढ़ रही थी या चढ़ने का प्रयास कर रही थी। ठीक है, दिन आगे चलते हैं। It climbed a little but slipped and fell down. वह थोड़ा चढ़ती और स्लिप होकर नीचे गिर जाती। ये प्रक्रिया बार बार वो कर रही थी। It try again and fell down, fell again. वो कोशिश करती चढ़ने की, फिर गिर जाती। ये सतत वो कार्य करती रही, चढ़ती गिरती चढ़ती गिरती, और ये राजा जी देख रहे थे। The spider did not give up. Give up मतलब होता है छोड़ना। स्पाइडर ने अपना प्रयास करना छोड़ा नहीं। वो मकड़ी जो थी बार बार चढ़ती गिरती चढ़ती गिरती ये कंटिन्यू करती रही। और ये राजा जी देख रहे थे, जो राजा थे देख रहे थे। It kept on trying and still kept on falling. वो लगातार कोशिश करती चढ़ने की और गिर जाती, चढ़ती गिरती चढ़ती गिरती चल रहा था। This happened many times, और ये कई बार हुआ। At last the spider succeed in climb climbing the wall. और अंततः ये हुआ कि वो जो मकड़ी थी दीवार पर चढ़ गई। ये करते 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 वो दीवार पे आखिरकार अंत में चढ़ गई। ये राजा सब कुछ देख रहे थे। आगे देखें स्टोरी को। The king said to himself, राजा ने खुद से कहा, if this spider a small insect, यदि ये जो मकड़ी है एक छोटा सा <clears throat> जीव है, can succeed in climb the wall by trying and again trying again and again, यदि छोटे से ये जीव जो है कीड़ा है, मकड़ी है, ये बार बार प्रयास करके बार बार कोशिश करके करके दीवार पर चढ़ सकती है, तो why can't I defeat many enemies, तो मैं क्यों नहीं अनेकों दुश्मनों को, एनिमीज, एनिमी मतलब होता है शत्रु, एनिमीज मतलब बहुत सारे शत्रु, डिफीट का मतलब होता है पराजित करना। Why can't I defeat many enemies, तो मैं क्यों नहीं अनेकों दुश्मनों दुश्मनों को मार सकता, पराजित कर सकता, हरा सकता। खुद से क्वेश्चन किए राजा। The king got his confidence back. अब राजा जी को ये सारी चीज़ें देख करके, मकड़ी के प्रयास देख करके अंदर से आत्मविश्वास जागा, वापिस आया, कॉन्फिडेंस बैक, उनका आत्मविश्वास जो था वापिस आया। ही यूनाइटेड his soldier, उन्होंने अपने सैनिकों को इकट्ठा किया। Once again once again and attacked his enemy, सभी को इकट्ठा किया एक बार अपनी सेनाओं को और दुश्मनों पर हमला किया। The battle continued for many days, युद्ध जो था अनेकों दिन चलता रहा। And he finally defeated his enemy, और अंततः राजा जी ने शत्रुओं को पराजित कर दिया और वो क्या हो गए, विजयी हो गए। Try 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 till you succeed. तो ये जो स्टोरी है, ये जो कहानी है, आपको एक सीख देती है कि आप प्रयास करते रहिए, ट्राई ट्राई यानी प्रयास करते रहिए, कोशिश करते रहिए, टिल you succeed, जब तक आप सफल नहीं हो जाते हैं। ये सभी बच्चों के लिए एक कहानी भी है कि ज़िंदगी में आप अगर एग्ज़ाम देते हैं, कोई काम करते हैं और उसमें असफलता हासिल होती है, तो आपको उस काम को छोड़ना नहीं है, बल्कि उस काम को करने का तरीका बदलना है। हो सकता है इस तरीके से ना हो, लेकिन करते रहना, बार बार करते रहना, तो अंततः आप सफल हो जाएंगे। अब जो सिक्स्थ क्लास है, फिफ्थ क्लास है, सेवन्थ क्लास, इन बुकों में क्या होता है, थॉट लिखे होते हैं, एक अच्छे विचार लिखे होते हैं। ये ये बोल्ड करके दिया गया है, तो इनको ज़रूर आप पढ़ें पढ़ें समझें और ज़िंदगी में लागू भी करें। देखिए लिखा क्या है, struggle is the law of progress. Progress का मतलब होता है वृद्धि, समृद्धि, ठीक ना। तो स्ट्रगल का मतलब होता है संघर्ष, ठीक है ना। Struggle is the law, law मतलब होता है कानून, नियम, प्रिंसिपल, ठीक ना। Struggle is the law of progress, यानी संघर्ष ही समृद्धि का नियम है। यदि आप जिंदगी में कुछ हासिल करना चाहते हैं, वृद्धि करना चाहते हैं, सफलता हासिल करना चाहते हैं चाहते हैं तो आपके लिए एक ही रूल है, एक ही नियम है, सतत प्रयास करते रहें, संघर्ष करते रहें, ठीक है। और इस प्रकार ये स्टोरी।